हालो एब्रिवान वेलकम टू माई चैनल और कैसे हो आपके बहुत अच्छे होंगे और अभी बस सुभी का टाइम है कार्तिकी स्कूल जा चुका है उसके बाद मेरी जो क्लीनिंग है वो स्टार्ट हो गई है तो आज है सावन सौmbार का तीसरा सौmbार जो है वो है तो इसलिए और आज ना दो ब्रत एक साथ भी हो गए है जैसे कि सावन सौmbार भी है और आज गड़ेश चतूर्ती भी पढ़ घए हैं तो दो ब्रत हैं तो फिर उसके बाद थोड़ा सा टाइम भी लग जाएगा तो उससे पहले मैं फटा फट से बस कार्टे का टिफिन बॉक्स बना कर मैंने उसको एसकूल भेजा दिया उसके बाद अभी मैंने कुछ भी नहीं बनाया यहां तक कि मैंने चाई भी नहीं बनाई है है तो अबी मेरे यजबन को भी आज चाहेंए नहीं पीने थी अभी तो पतानी क्यों वह भी नहीं पीये हैं तो मैं फटा-फट से पहले साफ सफाई लेती हूं और मैंने काम से काम क्या है ^^, नहीं सुवे ओ Cand . मैंने ठीक ठाक से कर दिया है जाड़ू भी लगा दी है उसके बाद यहाँ पर बिस्तर नहीं उठाया था और इतना टाइम तो सोबे सोबे मिली नहीं पाता है क्योंकि सबसे पहले उठते से ही केचन में भागो तो वहाँ से निपटने के बाद अभी फिर मैं यहाँ का जो ब जब मैं नहा लूँगी उसके बाद ही मैं मंदिर का जो काम है वो करती हूँ तो यहाँ भी मैं जाड़ू पोछा लगा दूँगी और थोड़ा सा टाइम तो थोड़ा क्या जादा लगी जाता है जिस दिन मेरा व्रत रहता है ना उस दिन तो एक एक डेड़ घंटा जादा एस्ट्रा समझ के ही चलो की लगी जाता है इतना काम करने में वरना मतलब जैसे अगर मुझे पूरा काम करना होना घर का तो सुबह किचिन से लेकर पूजा पाट तक तो लगब मेरा दो ड़ाई घंटे तीन घंटे में सारा काम ने पढ़ जाता है पूजा सहित तो जब व् सेट करना पड़ता है तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है बाकि इतना टाइम तो नहीं लगता अगर भी ना करें उसके करें ना तो बहुत जल्दी काम हो जाता है तो वस यहाँ पर देखी फट अपट से मैंने सारा काम जो है वो कर लिया अभी मैं आदोकर रेडी भी हो ग केहांगी कल के वीडियो में मैं देखाई नहीं पाई तो जो फूल का पीड है ना चोटा सब वोदा है वो मैं देखाऊंगी तो अभी मैं सिंपल सी जो सावं स्वाम बार की जो पूजा है वो कर लोंगी और साथ के साथ गड़ेश जतुरती भी इसी टाइम मैं सोबे ही हव थोड़े थोड़े करके ऐसे डगाल तोड़ तोड़के और बड़ी होती जाती है ना तो उनको छाटके और सुखाती जाती है तो बहुत सारी हो गई है तो रखी है तो यह अच्छा है हवन के काम आ जाती है और अच्छा भी लगता है थोड़ा सा इस तरह के से पूजा पाट के रखा सूट इसलिए नहीं किया क्योंकि आज मैं आप लोगों के साथ ना एक दम मॉर्णिंग से लेके फुल नाइट डे तक आप लोगों से वीडियो जो है ना सेर करने वाली हूं कि मैं क्या क्या करने वाली हूं ज्यादा कुछ तो दिन में कोई काम रहता नहीं है बस सु तक चाय बन रही है यहां मैं आलू रख दिये हैं मैंने थोड़ी से पानी में डाल कर उसकी जितनी भी मिट्टी होगी ना वह निकल जाएगी और मैं छीलूंगे नहीं क्योंकि बहुत छोटे आलू हैं एकदम बिल्कुल मैं छोटे बेबी पटेटोस हैं तो बहुत टाइम लग जाएगा इसलिए मैंने उनको थोड़ी बहुत मिट्टी बगएरे लगी होगी ना तो पानी में फूल कर निकल जाएगी तो जब तक वहां पर मैंने यह किया था उसके बाद मैं सीधे जब मैंने सारा कुछ बना लिया तो आप लोगों से मिल रही हूं थोड़ा सा पशंद भी है साबुदाना तो इसलिए मैं बना लेती हूं तो अभी बस मैं थोड़ा सा साबुदाना ली हूं मैंने और चाय तो मैंने पी ती अभी चाय मैं आधे गंटे बाद में जांटे बारद बनाऊंगी तो अभी बच गए हैं दोपैर के तीन फ्रसा लेड़ गई तो जैसे कि मैंने आप लोगों से का था पूरा वोल डेका जो रूटीन है वो शेयर करूंगी अभी मैं बनाने जा रहे हुँ चाहे पुड़ी सी क्योंकि है ना मुझे करना है अभी एक वीडियो एड़िट और एकदम नीन नीन सी आ रही ना मौसम भी बहुत अच्छा है मतल बहुत अच्छा था लेकिन जब भी ऐसा मौसम रहता है और बारिस बिल्कुन नहीं होती है ना तो फिर धीरे-धीरे करके ओम असना बढ़ती जाती है अभी मतलब ठंडी-ठंडी हवा तो चल रही होती है लेकिन जब साम को धीरे-धीरे खुल जाता है ना तो एकदम से इत के बाद च्छत में चलेंगे और आप लोगों को मौसम दिखाऊंगी बहुत अच्छा मौसम है लेकिन फिर मैं नहीं जा पाई मैंने सोच आप चाहिए बना करना अभी साम को ही जाओंगी अब थोड़ा सा मतलब रुक के ही जब तक मैं और काम निप्टा लेती हूं अपने जो भी केचेंड में पड़े हैं थोड़े बहुत बरतन हैं उसके बाद कर लेती हूं फिर जाओंगी च्छत में फिर वहां जाओ न तो अच्छा लगने लगता है न तो फिर वहीं रह जाओ और अभी बज गए हैं सामके साड़े पांच तोनल आ चुके हैं और मैं जा रही हूं पहले पानी बनने और अभी मतलब दो पहर में जब तीन बज़े चाई पी लगबाग तो फिर उसके बाद कोई काम नहीं था बस वीडियो मैं ने एडिटिंग की बैठकर और आपनों सा तेंग वीडियो अफ्लोड किया है फोड़ा सा टाइम ना गड़बड हो गया है रोज ना आजकल डेली ना टाइम पी वीडियो नहीं जा पा रही है तो वस बैठी रही उसे में टाइम कर दिया है और अब जा रही हूं ना लागे हैं और उसके बाद यहां का जो काम है चा से तो वस यहां पर जाड़ू और यह काम कर लों उसके बाद आप लोगों से मिलती हूं अभी खाना के टाइम मतलब आदा घंटा मुझे लग जाएगा काम करने में पानी बनने में उसके बाद फिर मैं खाना बनाऊंगी और जल्दी तैयारी करूंगी खाना की क्यूंकि आ अध्या क्या बनाऊंगी आप लोगों के साथ मैं सियर करूंगी तो पहले काम कर लेती हूं और फिर उसके बाद जर्मी लग रहे थी ना इसी वाजे से मैं ऐसे बाल कर लेती हूं आप लोग बुखते हो कि क्या मुझे बाल कोल के भी नहीं रखती मैंने सुच्चा चलो दो पहर को आपको देखाती लेके ना उस टाइम पे फिर मुझे इतने सारे काम थे बरतन भी पड़े थे और उसके बाद मुझे एडिटिंग भी करनी थी वीडियो पोस्ट भी करनी थी से लिए मैं नहीं आप आई और देखिए मुसम इतना सुंदर लग रहा है ना सच में पूरा खुल गया एकदम से और इतना रेड रेड ऐसा लग रहा है जैसे मला औरेंज कलर का जैसे बादल ने औरेंज कलर की चुनरी जो है ना ओड लियो इतना प्यारा लग रहा था तो मैंने कैप्चर कर लिया मैंने चलो आप लोगों को देखाती ह तो देखा अचानक ऐसे हो जाता है, मतलब अभी दोपहर भर में इतना ज़्यादा बादल बादल लगे थी, एकदम काले काले बादल, ऐसा लग रहा था, ऐसे बहुत जोर से बारिस हो जाएगी, लेकिन सारे बादल हट गए और अच्छा थंड़ा था, वो जैसे दीरे-दीर आपका जो है, वे मैं न कर लिया है, उसके बाद मैं जा हूँ, किच्छन में खाना बनाने के लिए, और अभी मैं नहा रही हूँ क्योंकि पता नहीं क्यों, आज इतनी ज्यादा गर्मी सी लग रही है। तो मैं फिर से पसीना पसीना हो जाँगी, तो इससे पहले से तो आज ना मतलब तीसरा सौंबार जो था और आज सोबे से ही इतना सब कुछ इतना च्छा सब बनाया मैंने और अभी भी मैं बहुत सारी स्पेसल चीजे मतलब इसपेसल तो नहीं है पर हमारे लिए तो खास ही है अब जो भी है जो डेली बनाती रहती हूं वही पर आज जब भी मैं बरत रखती हूं ना तो ये लोग है ना खाना बहुत कम मतलब होता है और बच जाता है आज तो इन दोनों ने चावल चुआ तक नहीं है ना मेरे हस्बेंड ना कार्तिक ने पराटे बना दिये ना तो इन लोग ना पराटे ही खा लिये थे तो मैंने सोचा वैस सबजी मैं दो प्रकार की सबजी बनाने वाली हूं एक के लिए ये मसाला मैं तैयार कर रही हूं और दूसरी तो मैं कुकर मैं बना लूँगी साथ के साथ तो यहां पर ये मसाला मैं आज मैं भजिया की सबजी बना रही हूं तो मतलब वो कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्य बनाओं क्या नहीं बनाओं थोड़ी सी मतलब चावल के लिए इस तरीके की सबजी चाहिए थी ग्रेवी टाइप की तो मैं ना सोचा चलिए यही बना लेती हूं यह सबजी ना इतनी जल्दे बन जाती है आपको कोई टाइम नहीं लगने वाला अगर सबजी नहीं भी होगी तो आप इस सबजी को असानी से बना सकते हैं बहुत ही मतलब बिना दिमाग लगा है बस फटा फट से बेसन गोलो और कुछ भी नहीं डाला मैंने नप्याज मतलब आलू कुछ भी नहीं सिम्पल सा नमक डालके मैंने इस तरीके के बजिया तोड लिए मतलब इसमें आवो कर लिए एक दो चमबच ही मैंने बेसन लिया था इतने में बन गए और इतने में ही काफी सबजी बन जाती हैं लगबग 3-4 लोगों के लिए आराम से तो उसके बाद दिखिए मैंने मसाला डाल दिया उसी में एक तेज़ पत्ता डाला था और मसाला डाल दिया उसको भूनूं डाल दे रही हूँ और साथ के साथ नमक तो इसको तो मैं सीटी लगा कर पकाऊंगी तो थोड़ा जल्दी से हो जाएगा और टामाटर भी मैंने डाल दिया हैं तो वस इसको थोड़ा सा और बूनूंगी अभी ऐसे ही खुले ढकन खुलके उसके बाद फिर मैं थोड़ा सा पानी डालके आधी गिलास के करीब पानी डालके और चिटी लगा दूंगी और यहां पर यह मसाला भी मेरा भुन गया था उसके बाद मुझे जितनी ग्रेवी चाहिए थी पहली बात तो जब भी मैं यह मतलब पकोड़े की कोई वो बन रही हो जैसे सबजी तो इसमें बहुत अच्छी थी कि ग्रेवी टाइप की सब्जी बनी थी ऐसे नहीं कि बिल्कुल पानी जैसी बन गई थी आप ज्यादा डाल भी दोगे न तो भी वो मतलब पानी सोक लेंगे भजिया बहुत अच्छी और तोरंत मैंने भजिया डालके और गैस बंद कर दिया था इसको मैं लौकी बना रही हूँ तो उसको कोकर को मैंने साइट कर दिया है अब इतना खाना बनाया है तो मैंने सोचा कुछ मीठा भी बना लिया जाए पता है कल से मेरी इतनी एक्छा हो रही थी हल्वा खाने की पर मैंने नई बनाया करके कि अब रहने देते हैं कल बना लेते हैं कल मतलब मैं इनसे बोल भी रही थी हल्वा बना लेते हैं लेकिन फिर मैंने नहीं बनाया तो मैंने का चलो आज तो बनाई लेते हैं इतनी सारी डिस बनाई है तो हल्वा भी बना लेते हैं थोड़ा सा मीठा हो जाएगा तो वही सिंपल सा जैसा बनाती हूँ खेर आज तो ड् तरफ है और पकाने के बाद लास्ट में तोड़ा सा दूर डालती हूं और सखोकर उसके बाद यह देखिए बन गया है अब बहुत अच्छा बनता है इस तरीके से हल्वा मैंने थोड़ा सा time है मुझे और और भी थोड़ा सा काम है तो इसलिए मैंने पहले से निकाल दिया है कार्ति खा लेगा तो देखिए प्राइड राइस है लोकी की सबजी है और भजियक की सबजी है और ये हलवा है और रोट्याँ इतनी अमें मतलब हलवा बना था बहुत ही अच्छा और सबज्जा तो बहुत ही अच्छी बनी थी हमने बच गई थी न तो दूसरे दिन भी खाली थी तो यह रही आज की थाली और अभी मैंने नहाया नहीं है पूझा भी नहीं की है खाना बना के रख दिया है क्योंकि मैंने आज जल्दी खाना बनाना स्टार्ट कर दिया था मैंने सोचा थोड़ा सा टाइम लगेगा इसलिए मैंने फटा फट से आज 8 बजे ही खाना तैयार हो गया है हम मैंने सोचा फटा फट से पहले गेस भी साप कर देती हूँ उसके बाद मैं नहाने जाओंगी क्योंकि तो देखिए मेरा सारा जो काउंटर टाप है वो सब एकदम साफ सुतरा हो गया है अब बस यहाँ पर कोई काम नहीं रहेगा जितने बरतना मतलब खाना अभी हम लोग खाएंगे उतनी ही रह जाएंगे तो कार्तिक ने वो थाली में खा लिया था फिर मेरी हस्बेंट और मैं यहाँ पर खालूंगी मैं इनको निकाल कर देखे गई थी इतनी देर में मैं नहा कर आ गई हूँ तो मेरी हस्बेंट को भी आजकल पसंद आ जाती है लोकी और कार्तिक को तो अच्छी लग रही थी वो भी कह रहा था ममी अच्छी लग रही है कल्टिफिन में रख देना बच जाए तो वो ऐसे भूल रहा था तो वही मैं नहीं आज पता नहीं क्या होगी है सब को तो अगर पसंद जाती है तो बहुत अच्छा लगता है पूरा मतलब मेनत जो है न सूल रही है तो चलिए आज का वीडियो इसी के साथ मैं एंड करती हो उमीद करती है आप सभी को बहुत अच्छा लगी योगी वीडियो अच्छे लगिए तो प्लीज लाइक, सेर और सब्सक्राइब तो जरू से कर दीजिएगा तो चलिए मैं मिलूंगे आपसे अपनी नाश्टी वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू, बाइ-बाइ